और इधर झारखंड हाईकोर्ट ने मास्क और सैनिटाइजर की कालाबाजारी और तय कीमत से ज्यादा पर बिक्री को लेकर सरकार से जवाब मांगा है। कोर्ट में सरकार को सोशल डिस्टेंसिंग के उल्लंघन पर भी जवाब देना है, जिसके लिए महाधिवक्ता ने सोमवार तक का समय मांगा है। वहीं कोरोना को लेकर दायर जनहित याचिकाओं पर कोर्ट कल सुनवाई करेगा। और इस पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ संवाददाता विनीत हमारे साथ बने हुए हैं। विनीत, लगातार अब जिस तरह से मास्क और सैनिटाइजर की कालाबाजारी हो रही है, जिस दाम पर मिलने चाहिए उस दाम से ज्यादा मूल्यों पर लोगों को ये सारी चीजें मुहैया कराई जा रही है, अब कोर्ट ने इस पर सख्ती दिखाई है, हो सकता है कि इस पर अब महाधिवक्ता को जवाब देना है। क्या कुछ आपको भी फिलहाल जानकारी मिल पा रही है, बताइए।
बिल्कुल अमिताभ, आप देखें कि लगातार जब से कोरोना का संक्रमण बढ़ रहा है पूरे झारखंड में और पूरे विश्व में, तो हाईकोर्ट लगातार इस पूरी घटनाओं पर और पूरी परिस्थिति पर पैनी नजर रखे हुए हाईकोर्ट और गंभीरता से सारी चीजों को हाईकोर्ट देख रहा है। आपने देखा कि एक दो मौकों पर हाईकोर्ट ने स्वतः संज्ञान भी लिया जब ऐसी घटनाएं सामने आई कि हिंदपीढ़ी में लॉकडाउन का उल्लंघन किया जा रहा है या फिर अन्य चीजों पर भी कोरोना को लेकर क्या उपाय किए जा रहे हैं, खाने पीने के चीजों की किसी को दिक्कत नहीं आई, इन सारी चीजों को लेकर हाईकोर्ट गंभीर है। और इन सबके बीच हाईकोर्ट के एक अधिवक्ता हेमंत शेखरवार के द्वारा एक जनहित याचिका दायर कर जो कालाबाजारी की जा रही है सैनिटाइजर्स की, मास्क की, और हजारीबाग में जिस तरह से आपने देखा कि एक मरीज जो कि कोविड नाइन्टीन से पॉजिटिव जिसका टेस्ट पाया गया था वो लगातार सड़कों पर घूम रहा था खुलेआम, तो इन सारी चीजों को लेकर उन्होंने एक जनहित याचिका दायर की थी। आज उस पर सुनवाई हुई। इसके साथ ही पांच अन्य याचिकाओं पर भी सुनवाई एकीकृत करके की गई जो कोरोना से रिलेटेड थी। हेमंत जी इस वक्त हमारे संग मौजूद हैं, इनसे जुड़कर हम जानेंगे कि आज की कोर्ट की प्रोसीडिंग किस तरह से चली और क्या कुछ जवाब सरकार से मांगा गया है। आज की प्रोसीडिंग में क्या क्या जवाब सरकार से मांगा गया है और कोर्ट कितना गंभीर दिखा।
ये कोरोना का जो इफेक्ट है, जिस कारण से ये जो सिचुएशन आया है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने इसको पैंडेमिक डिक्लेयर कर दिया है और हाई कोर्ट इस मैटर पे की गंभीरता को हम आप इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि ये पूरी तरीके से हाई कोर्ट आज फंक्शन एक महीने से लगभग नहीं कर रही है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग्स पे आर्गुमेंट्स हो रहे हैं, arguments mostly most urgent matters पे ही केवल बहस हो रही है। तो ये मानने वाली बात है कि सिर्फ हम लोगों का आर्गुमेंट जो हो रहा है सिर्फ एक्सट्रीमली अर्जेंट मैटर्स पे है। तो कोरोना पे आज जो पांच केसेस हाई कोर्ट में लिस्टेड हैं वो पांचों के पांचों केसेस कोरोना से रिलेटेड ही हैं। तो हाई कोर्ट बहुत गंभीर है इस मैटर को लेके और जिस तरीके से हाई कोर्ट प्रोसीड कर रहा है, आज प्रोसीडिंग्स के दौरान ऑनरेबल कोर्ट ने भी ये कहा है कि ये मैटर काफ़ी सीरियस है, इसमें हम लोग किसी तरीके का डिले या डेफर नहीं कर सकते।
राज्य सरकार की तरफ से सोमवार का वक्त मांगा जा रहा था, कोर्ट ने क्या कहा?
आज जब आर्गुमेंट्स चल रही थी तो फाइल जब पूरे तरीके से जो सेंट्रल गवर्नमेंट का आया था रिप्लाई और एडवोकेट जनरल साहब उसमें बोल रहे थे कि सैटरडे संडे बीच में होने के कारण भी वो रिक्वेस्ट शायद कर रहे हों कि मैटर को मंडे को इसकी सुनवाई की जाए। तो ऑनरेबल कोर्ट ने कहा कि नहीं, मंडे को ऑलरेडी कुछ मैटर्स हमारे फिक्स्ड हैं और मैटर काफ़ी सीरियस है, इसलिए अब हम फर्दर इस पर ज़्यादा टाइम नहीं दे सकते हैं और इस पे आर्गुमेंट्स हम लोग कल फिर सुनेंगे ये पांचों केसेस पे।
किन किन चीजों पर जवाब देना है सरकार को, महाधिवक्ता को?
आज जो हमारे केस में जो आर्गुमेंट्स हुए हैं वो मेनली हमने चार पॉइंट्स रेज किया था अपने पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन में। पहला जो मेरा पॉइंट था वो सोशल डिस्टेंसिंग से रिलेटेड था कि सोशल डिस्टेंसिंग का जो थ्योरी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने हम लोगों को दिया है कि जिसके बदौलत ही हम इसको चेक कर सकते हैं या कंट्रोल कर सकते हैं, वो प्रॉपरली फॉलो नहीं हो रही है। उसको लेकर एक हमारे ऑनरेबल हाईकोर्ट ने भी अपने से सुओमोटो भी एक कॉग्निजेंस लेके एक पीआईएल ट्रीट करके उस पर भी प्रोसीड कर रही है। तो ऑनरेबल कोर्ट भी इस चीज़ को मान रहा है कि सोशल डिस्टेंसिंग का जो पॉलिसी है, थ्योरी है, गाइडलाइंस है WHO का और गवर्नमेंट का, वो प्रॉपरली इंप्लीमेंट नहीं हो रहा है। साथ ही साथ हमने अपने पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन में दो चीज़ों को और इंक्लूड किया था, वो था हैंड सैनिटाइजर्स और मास्क, जो WHO और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्लियरली कह रही है कि मास्क का यूज और हैंड सैनिटाइजर्स का use time and again regularly लोगों को करना चाहिए, जिससे कि हम चेक कर सके सिचुएशंस को और उसको फैलने से बढ़ाएं। लेकिन हम खुद अपने से जाके मार्केट में मूव किए थे तो बहुत से दुकान में, ग्रोसरी शॉप्स में और केमिस्ट के दुकान पे अवेलेबल नहीं पाया गया था। तो हमने कोर्ट से रिक्वेस्ट किया है, प्रेयर किया है कि हर एक इंडिविजुअल को अवेलेबल कराया जाए और हैंड सैनिटाइजर्स जो अवेलेबल भी हैं मार्केट में, मैं तीन दुकान में खुद मूव किया था और डॉक्टर मॉर्फिन एक कंपनी है जिसका हैंड सैनिटाइजर्स हमने तीन दुकानें से परचेज किया और तीनों के तीनों दुकानों ने उसका चार्ज एक सौ अस्सी रुपये एक सौ एम एल का लिया, जबकि गजट पब्लिकेशन है, जबकि गजट पब्लिकेशन क्लियरली है कि उसका रेट एक सौ रुपये पे हो सकता है, उससे ज़्यादा नहीं हो सकता।
तुरंत तुरंत तुरंत। तो हाईकोर्ट काफी गंभीर है और कोर्ट ने इस मामले को इतना गम, इतनी गंभीरता से लिया है कि कोर्ट ने यहां तक कहा सुनवाई के दौरान कि अगर जरूरत पड़ी तो संडे को भी, रविवार को भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इस मामले में सुनवाई की जाएगी और राज्य के अधिवक्ता और न्यायपालिका पूरी तरह से कोरोना के संक्रमण से जो लड़ाई लड़ी जा रही है सीमित संसाधनों के बीच, इसमें किसी तरह की कोताही ना हो, इसको लेकर काफी गंभीर है अमिता।
जी जी बिल्कुल, हमने भी देखा है कि हाईकोर्ट तमाम एक चीजों पर पैनी नजर रखी हुई है, हर चीजों को लेकर सक्रिय और गंभीरता से नजर बनाई हुई है। तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया विनीत। तो हमारे संवाददाता बता रहे थे कि किस तरह से हाईकोर्ट मास्क हो या फिर सैनिटाइजर के जो वाजिब दाम है उससे ज्यादा दामों पर बिक्री जो हो रही है उस पर लगातार संज्ञान ले रही है और इसके लिए जवाब भी महाधिवक्ता से मांगा गया है। फिलहाल।